इंदोर में चोरी और डूट का एक और बड़ा मामला सामने आया है सूत्रो समली जानकारी के नुसार लोगों के साथ आनलाइन ठगी करने के आरोप में एक आरोपी को गिरफतार किया गया है आरोपी के खिलाफ 15 से अधिक शिकायत दर्ज थी जानकारी के नुसार आरोपी सस्ता सोना और शेयर मार्केट में निवेश के नाम पर प्रलोभन देकर ओनलाइन ठगी करता था लोगों द्वारा क्राइम ब्रांच इंदोर को करोडो रुपे की ठगी और हिरा फेरी की शिकायत दर्ज कराई गई थी जिसके बाद क्राइम ब्रांच ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है यह एक ऐसा ब्यक्ति है जो मरी माता का है अस्थानी तोर पर है समान सा देखता है लेकिन इसने करोडों लोगों के ध्रकादरी अपने आसपास के लोगों से की है लोगों को चूना लगाया है और इसमें खास बात है कि किसी इसका मॉडल सफरेंड एक नहीं यह ओटीपी लेकर के भी चूना लगाया है यह लोगों को लोन दिलाने के नाम पे भी इसने लोगों को ठागा है इसने लोगों के पीन का उसके कॉपी भी त्यार की है लोगों के पीन को लेकर के किया है OTP के माध्यम से किया है, कई लोगों को सस्ते इलक्ट्रोनिक गजट दिलाने के नाम पे किया है, किसी को एक लाखका कर मोबाइल चाहिए, ये बीफजार में मोबाइल दिलाने के बात करता था उसे पैसे लेके गाया भुजाता था, इस तरह कि इसने कई दरजन वारदातें की हो, तक काल हमें इलर्ट हो जाना चाहिए, कि कहीं ने कहीं इसमें कोई धोखा धड़ी है, ये व्यक्ति जो हितेश नाम का व्यक्ति है, यहीं मरी माता का रहने वाला है, ये पूर में कभी पकड़ा नहीं गया, लेकिन इसने कई लोगों से लंबे समय से लोन लेने के नाम पर काफी लगबग 6-7 लोगों से इसने पैसे लिया और सस्ते लोन के नाम पर पैसे एड़्मांस लेकर करके गायब हो गया, फिर कई लोगों से इसने सस्ते इल्यक्ति गजट लेने के नाम पर इसने कई लोगों से लगबग आधा दर्जन लोगों से इसने लेकर के और उस इसने ये भी किया अलग अलग दस से बारत तरीके के मौड़स अप्रेंडी पर अधारित ठगी के वरदातों को इसने अंजाम दिया है अकेले वरदातों का अंजाम देता था इसलिए ये महत्पूर्ण है और इसमें अधिकांश जो इसने जो गजड़ सर जो धुका धड़ी क ये उसमें अधिकांश चीजों को पॉलिस ने जब्ट किया है बीरो रपोर्ट जेसार टाइम्स इंदोर